स्वागत है मित्रों, पद्म भूषण Dr Boyi Bhimanna कृत न्याय के लिए संघर्ष, हिंदी अनुसृजन Dr G V Ratnakar. सुकथन पचपन। ये महार एवं चमार ही हैं जिन्हें अस्पृश्यता के नाम पर उत्पीड़ित किया जा रहा है। अतः इन्हीं को आंदोलन के लिए आगे आना होगा। उनमें जोखिम, बलिदान एवं तप की क्षमता चरम सीमा तक पहुंच जानी चाहिए। वे युवा जो मानव जीवन में नई सांस प्रदान करते हैं, वे दलित बस्ती में चलते हैं। अतः मैं उन्हें संबोधित करता हूँ, मैं उन्हें संगठित होने का अपील करता हूँ तथा धर्म के लिए संघर्ष करने हेतु प्रोत्साहित करता हूँ। सुकथन छप्पन। महार एवं चमार कैसे संगठित होंगे? क्या वे दोनों अलग जातियां नहीं हैं? क्या इन दोनों के बीच रहन सहन, खान पान, कपड़े पहनने का तरीका, गांव से दूर बसने का, उच्च जाति के लोगों के पास बंधुओं मजदूर खाने रहते और गरीबी में जीवन व्यतीत करने में आदि में भिन्नता है। क्या चमारों एवं महारों के बस्तियों में उनके साफ सफाई और व्यवसाय में कोई अंतर है? जब किसी प्रकार की भिन्नता नहीं है एवं दोनों की तकलीफें, अपमान, अन्याय एक समान है तथा क्या यह बुद्धिमानी नहीं है कि दोनों संगठित हों, एक जाति बने? जिस प्रकार नियोगी, वैदिकी, द्रविड़ वैष्णव आदि सभी एक ब्राह्मण जाति बताते हैं, तो दलित उपजातियां जैसे महार, चमार, मेहतर, रैली आदि सभी मिलकर एक जाति क्यों नहीं बनाते? सुकथन 57।
हाँ, कुछ विशेष व्यवसाय से संबंधित समस्याएं हो सकती हैं, जैसे परंपरागत रूप से महार एवं चमार के क्षेत्र में भी होती है। हड्डी, सींग, त्वचा, मांस, मछली, मुर्गी, सुअर आदि से संबंधित उद्योग अस्वच्छ होते हैं। मुझे कभी भी कभी भी ये लोग पसंद नहीं हैं जो अपने घरों में कुत्ते, बिल्ली एवं मुर्गियों को पालते हैं। ऐसे घर जहां मालिक भले ही महान हो, उनके घर चिड़ियाघर एवं पिंजरों जैसे दिखते हैं, परंतु क्या उनकी महानता कम हो जाती है? क्योंकि वे मुझे घृणित लगते हैं। अच्छों की अच्छाइयाँ स्वयं के पसंद, नापसंद और रुचि से प्रभावित नहीं होती। उच्च जाति के लोगों द्वारा इस प्रकार के उद्योग क्या उन्हें अस्पृश्य बनाते हैं? वीडियो का आनंद लेने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए जा रहे लिंक पर क्लिक करें। जय Bhim global trust, Hyderabad presentation.